So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं SUBEX LTD के बारे में। और देखा जाए तो सुबेक्स में एक अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिला था कुछ दिन पहले। बट गाइस, यहाँ पर कुछ पैटर्न मैं ऐसे आपको बताने वाला हूँ, उन पैटर्न्स के हिसाब से आपको इसमें कहाँ पर आपको इन्वेस्ट करना है और कहाँ पर आपको एग्जिट कर लेना है और क्या पैटर्न है, क्या इसमें अभी गिरावट आ सकती है। तो हाँ, मैं भी अगर आप पैटर्न्स को अच्छे से एनालाइज करो, अच्छे से एनालिसिस उनका किया जाए तो बिल्कुल हाँ इसमें गिरावट आ सकती है। तो ऐसे ही कुछ पैटर्न्स के बारे में हम आज बात करेंगे और देखेंगे कि क्या कुछ इसके लेवल्स हो सकते हैं और क्या कुछ हमें इसमें देखने को मिलेगा, वो हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो कुछ पैटर्न्स मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें गाइस हमें पहले तो कुछ हम देखेंगे इसमें एक सब एक रेजिस्टेंस लेवल और देखेंगे हम एक सपोर्ट लेवल, ये हम देखेंगे मल्टीपल चार्ट फ्रेम्स पर। फिर हम देखेंगे यहाँ पर एक inverted fall and flag pattern. इसमें भी आपको पता ही होगा कि मार्केट यहाँ पर कोई भी पर्टिकुलर स्टॉक धीरे धीरे नीचे आता है, फिर ऊपर की ओर जाता है, फिर अचानक से एक डाउनफॉल आ जाता है। क्या इसमें ऐसा भी पैटर्न बन रहा है? तो हाँ गाइस, बिल्कुल एक ऐसा पैटर्न भी इसमें बन रहा है। तो उस पैटर्न के बारे में भी हम बात करेंगे और क्या कुछ इसका करंट प्राइस चल रहा है और क्या कुछ स्टॉक में हो सकता है और क्या कुछ वॉल्यूम से क्या कुछ इसका अगर देखा जाए कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं, रेवेन्यूज़, प्रॉफिट, हम सब कुछ देखने वाले हैं सुबेक्स के बारे में। तो पहले तो हम बात कर लेते हैं कि हम हमें कहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहिए। तो बिल्कुल गाइस इसे आप समझ लो, SUBEX LTD एक दमदार स्टॉक है और IT sector का स्टॉक है। इसके बारे में आगे हम बढ़े उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के LATEST NEWS के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस बात कर रहे हैं SUBEX LTD के बारे में। एक दमदार स्टॉक है और देखा जाए स्टॉक में यहाँ पर पचपन रुपये के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, पचपन रुपये के प्राइस पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो पिचासी पैसे तक स्टॉक अच्छा खासा बढ़ा है और 1.57% की तेज़ी के साथ इम्प्रूवमेंट इसमें हो रहा है। सो, यहाँ पर हम पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर रेजिस्टेंस लेवल्स और सपोर्ट लेवल्स के बीच तो यहाँ पर क्या चल रहा है। तो गाइस यहाँ पर मैं कुछ बातें यहाँ पर क्लियर करना चाहूँगा। यहाँ पर से स्टॉक में एक बड़ा मोमेंटम आया था और यहाँ से स्टॉक ऊपर भी आया था, बट यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिला, उसके बाद स्टॉक सीधा यहाँ से यहाँ पर आ गया। तो यहाँ पर से स्टॉक जब आया था तो इस लेवल से नीचे आया तो यहाँ पर सपोर्ट ले लिया, फिर यहाँ से अचानक से गैप डाउन हो गया, गैप डाउन हुआ, काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी। फिर इस लेवल पे भी मैंने बोला था आपको बाय करने के लिए, इस लेवल पे भी मैंने बोला था और जिन जिन लोगों ने इस पर्टिकुलर लेवल पे बाय किया होगा उन्होंने भी अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया होगा। फिर उसके बाद स्टॉक ऊपर गया, फिर सपोर्ट लिया, फिर रेजिस्टेंस। तो एक रेजिस्टेंस लेवल हमें इस लेवल पे मिला और एक सपोर्ट लेवल हमें इस लेवल पे मिला। तो रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल हमारे कंफर्म हो गए थे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ से तो स्टॉक बढ़ा, मैंने बोला था कि ये इकसठ रुपये तक जाएगा और बिल्कुल स्टॉक गया। फिर उसके बाद ये नीचे आ गया है, तो इस लेवल तक अड़तालीस रुपये के लेवल तक ये आने की कोशिश करेगा। वो कैसे आएगा वो भी मैं इसमें बताने वाला हूँ। इफ़ अगर आई सिक्सटी वन के लेवल को अगर क्रॉस कर देता है तो सेवेंटी फोर का हमारा टारगेट रहने वाला है। बट टारगेट्स को हमने ऐसे यहाँ पर डिवाइड किया है कि हमारा फर्स्ट टारगेट ए रहेगा और सेकंड टारगेट हमारा ए रहेगा। तो फर्स्ट टारगेट और सेकंड टारगेट हमने डिसाइड यहाँ पर कर लिए हैं। और अब बात करते हैं हम pole and flag pattern, inverted pole and flag pattern. तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक पोल है और एक फ्लैग बनाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर मैं भी हो सकता है गाइस कि ये स्टॉक सीधा यहाँ से नीचे की ओर आए, इस लेवल को ब्रेक करे और सीधा ये यहाँ पर आ सकता है। इफ़ अगर ये ऊपर की ओर ब्रेकआउट देता है तो ये ऊपर की ओर भी जा सकता है। आपको वेट करना है या तो ऊपर के ब्रेकआउट का या फिर नीचे के ब्रेकआउट का। नीचे के ब्रेकआउट का अगर ब्रेक कर देता है तो एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ पर मिल सकती है नीचे के लेवल पर ख़रीदने के लिए। अगर ये ऊपर की ओर ब्रेकआउट दे देता है तो आपको फिर से एक बाइंग करने के लिए एक बड़ा मोमेंटम इसमें हमें देखने को मिल सकता है। तो गाइस ये लेवल्स अगर आपको समझ गए होंगे, वीडियो को लाइक कर दो गाइस। तो यहाँ पर बढ़ते आगे और पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो पचपन रुपये तक स्टॉक बढ़ गया, पचपन रुपये पर ट्रेड कर ही रहा है और एक रुपये पचहत्तर पैसे तक का रिटर्न दिया है पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर three point twenty nine percent के हिसाब से। एक महीने के टाइम फ्रेम पर तीन रुपये तीस पैसे तक स्टॉक बढ़ा है six point thirty eight percent के हिसाब से और छः महीने के टाइम फ्रेम पर तेरह पॉइंट तीस परसेंट तक स्टॉक नीचे की रुपये तक स्टॉक गिरा है माइनस उन्नीस पॉइंट सैंतालीस परसेंट के हिसाब से। और देखते हैं गाइस क्या कुछ स्टॉक में हो रहा है। तो ओपन हुआ था स्टॉक चौपन रुपये पचास पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था स्टॉक ने पचपन रुपये चालीस पैसे का और लो लगाया था यहाँ पर चौपन रुपये दस पैसे का। मार्केट कैप देखा जाए थ्री थाउजेंड करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और पीई रेशियो अगर देखा जाए सेवेंटी वन पॉइंट सिक्सटी थ्री का पीई रेशियो है और डिविडेंड one point thirty six percent का स्टॉक देता है। सो अब बात कर लेते हैं यहाँ पर फिफ्टी टू वीक्स के हाई और फिफ्टी टू वीक्स के लो की। तो हाई की अगर मैं बात कर लूँ यहाँ पर सेवेंटी फोर पॉइंट चालीस, यहाँ पर देखा जाए चौहत्तर रुपये चालीस पैसे के आसपास का यहाँ पर हाई है जो हमारा टारगेट है, सेकंड टारगेट। और यहाँ पर फिफ्टी टू वीक्स का लो अगर देखा जाए तो यहाँ पर twenty three point twenty rupees के आसपास का यहाँ पर यहाँ पर लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। सो गाइस अब बात कर लेते हैं रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल की। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो रेजिस्टेंस लेवल में फर्स्ट रेजिस्टेंस जो है पचपन रुपये अड़तीस पैसे का है और सेकंड रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए छप्पन रुपये बासठ पैसे का और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल सत्तावन रुपये अड़तीस पैसे का दिख जाएगा। सपोर्ट लेवल्स की अगर मैं बात करूं तिरपन रुपये अड़तीस पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकंड सपोर्ट लेवल बावन रुपये बासठ पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल इक्यावन रुपये अड़तीस पैसे का दिख जाएगा। सो गाइस सपोर्ट लेवल्स और रेजिस्टेंस लेवल हमने दोनों देख लिए। अब बात करते हैं यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस की। तो वन वीक का अगर देखा जाए फाइव पॉइंट सिक्सटीन परसेंट तक यहाँ पर प्लस में है।
वन मंथ का 6.38% है, थ्री मंथ्स का 7.42%, ईयर ऑन हाफ का 1.57%, वन ईयर का 90.64% और थ्री इयर्स का है 832.20% के आसपास। सो अब बात करेंगे हम यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज की। तो 37 लाख के समथिंग का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू है और एस्टरडे की बात करूँ 58 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 21 लाख के समथिंग का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन वीक का एवरेज अगर देखा जाए 63 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 23 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और वन मंथ के एवरेज का अगर देखा जाए तो 93 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 34 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। सो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो 100% बाइंग यहाँ पर आ रही है, 100% लोगों की ओर से बिल्कुल यहाँ पर बाय के लिए कहा जा रहा है। और वही गाइस अगर देखा जाए यहाँ पर क्या कुछ रेवेन्यूज़ है, रेवेन्यूज़ अगर देखा जाए 2017 का 357 करोड़, 2018 का 324 करोड़, 2019 का 348 करोड़, 2020 का 364 करोड़ और 2021 का है 372 करोड़। और वही अगर देखा जाए नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट यहाँ पर 2017 में माइनस में था, 2018-19 की अगर बात करूँ तो 2018 में 20 करोड़ था और 2019 में 25 करोड़ और 2020 में फिर से माइनस में गया, कितना माइनस दो सौ उनसत्तर करोड़। 2021 में फिर से प्लस में गया, प्लस में कितना गया है, प्लस में अगर देखा जाए तो 51 करोड़ एक प्लस में चले गया है। सो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं यहाँ पर क्या कुछ शेयर होल्डिंग पैटर्न है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में 96.93% की होल्डिंग पब्लिक की है, डी आई की होल्डिंग है 0.02%, एफ आई की होल्डिंग है 0.26% और अदर्स की बात की जाए 2.79% के आसपास की होल्डिंग उनकी भी देखने को मिल जाएंगी। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें हमने की हैं, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हमने देखा और चार्ट्स भी हमने देखे। तो वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.